अपने अभिभाशन को शुरू करने जारें माननिय सदस्यगान संसोत के इस समावेद सत्र को संभधित काते हुए मुझे हार्थीक प्रसंता को लेगी उची मेहने पहले देश ने अपनी आजादी के पचछतर बर्स पुरी करके आजादी के अम्रुद काल में प्रवेश किया है आजादी के इस अम्रुद काल में हजारों बर्सों के गोर्व साली अतित का गोर्व जुड़ा है भारत के सतंत्रता संग्राम की प्रवणाय जुड़ी है और भारत के सरनीम भविश्यों के संकल्ब जुड़ी है अम्रुतकाल के यह 25 बर्ष का कालखंड सतंत्रता की स्वर्णिम सातव सताब दिका और विक्षित भारत के निर्मान का कालखंड है यह 25 बर्ष हम सब के लिए और देश के प्रत्यक नागरिक के लिए करतव्यों की पराकास्टा करके दिखाने के यह हमारे समने युग निर्मान का अबर्ष अर है और हमें इस अबसर के लिए सत्प्रतिस्वत सामत्त के साथ हार ख्यों कार्य करना है हमें 2047 तक एसे रास्टर का निर्मान करना है जो अतित के गोर्व से जुड़ा हो और जिसमें आधनिकता का हार सोर्निम अध्धाय हो हमें एसा भारत बनाना है जो आत्मनिर्भर हो और जो अपने मानुव्य दाइत्तों का पूरा करने के लिए भी समत्त हो एसा भारत हो जिसमें गरी भी ना हो जिसका मध्धम बर्ग भी बोईभव से युक्त हो एसा भारत हो जिसकी जुबा सकती और नारिशकती समाज और रास्ट्रों को दिशा देने के लिए सोब से आगे घड़े खड़े हो जिसके जुबा समय से दो कोदम आगे चलते हो एसा भारत जिसकी विविदता और अधिक उज्जल हो जिसकी एकता और अधिक अटल हो दो हजा संचालिस में देश जोब इस सच्चाई को जिवन्त करेगा तो निश्चित रूप से उस भव्य निर्मान की नीव का अबलकन और आकलन भी करेगा तो आजादी के अमुरुदकाल की इस प्रथम बेला को एक अलग आस्ता के साथ देखा जाएगा इसलिए आज अमुरुदकाल का ये समय एक अलखंट बहुत महत्तपुनग हो गया है माननय सदस्यक मेरी सरकार को देश के लोगों ने जो पहली बार सेवा का अबसर दिया तो सब का साथ सब का विकास के मंत्र से हमने शुरुआत की थी समय के साथ इसमें सब का विकास, सब का विश्वास आज आज जुड़ा गया एही मंत्रो आज विक्षित भारत के निर्माण की प्रेणा बन शुका है विकास के ये कत्तव्यपत पर चलते हुए मेरी सरकार को कुछी मेहने में नो बर्ष पूरी हो जाएगी मेरी सरकार के लोगभक नो बर्ष में भारत के लोगों ने उनेक सक्रात्मक परिवर्तन पहली बार देखे हैं सोब से बड़ा परिवर्तन एग वाहे कि आजहार भारतियों का आत्मो विश्वास सीर्ष पर है और दुनिया का भारत को देखने का नजरिया बदला है जो भारत कभी अपनी अधिकांग्स समस्षाओं के समाधान के लिए दुसरों पर निर्भर था ओही आज दुनिया की समस्षाओं के समाधान का माध्धम बन रहा है जीन मूल सुविधाओं के लिए देश की एक बड़ी आबादी ने दोसों को तक इंतजार किया वे इन वर्षों में उसे मिली है जीस आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर की हम कभी कामना करते थे वो इन वर्षों में देश में बनना सुरू हुआ है आज भारत में एशा डिजिटल नेट्वार्क तियार हुआ है जिससे विक्षित दिशा में देशों में प्रेवना ले रही है बड़े बड़े घटेलों सरकरी जो जनाव में भस्टाचर की जीन समस्चाओं से देश मुक्ती चाहता था ओ मुक्ती आप देश को मिल रही है पोलिसी पारलिसिस के चोच्चा से बाहर आकार आज देश की पेहंचान तेज बिकास और दूरगामी दृष्की सिक के लिए फैसलों के लिए भी जाने जाते हैं इसलिए हम दुनिया के दोस्मे नंबर की अर्थ व्यवस्टाच से पांच में नंबर पर स्पांच के लिए ओर नीभे जो आने बाले 25 साल में विक्षित भारों के निर्मान के आद्गात्म विश्वास को बलोंत करेगी मानोनिय सद्दस्योगन भगवान वसब्वेश्वर ने कहा था कायो को भे कैलास अर्थात कर्मों ही पुजा है कर्मों में ही सिर्थ उनके दिखाई मार्गों पर चलते हुए मेरी सरका राष्टो निर्मार के कत्व्यों को पुरा करने में तत्परता से जूती है आज भारत में एक स्थीर, निडर, निर्नायक और बड़े सपनों के लिए काम कान्नेवाले सरकार है आज भारत में इमांदार का सन्मान कान्नेवाले सरकार है आज भारत में गड़िबी को 27 समाधान और उनके 27 ससक्ति करन के लिए काम कान्नेवाले सरकार है आज भारत में अभुत्पुर्वा स्पीड और स्केल पर काम कान्नेवाले सरकार है आज भारत में इनोभेशन और टेकनोलोजी के माध्डम से जनकल्लान को सर्बो परी रखनेवाले सरकार है आज भारत में मोहिलाओं के सामने से हार बाधा को दूर करनेवाली समसरकार है आज भारत में प्रगति के साथ ही प्रकुति का भी संगरक्षन करनेवाली सरकार आज भारत में बिरास्वत के समरक्षन के साथ ही आधुनिक तको बढ़ावा देनेवाली सरकार है आज भारत में अपनी बैसिक भुमिका को लेकर आत्म विश्वास से आगे बढ़नेवाली सरकार है मानन्य सद्दश्योगन मैं आज इस सद्रो के माध्व से देश भास्यों का अभार व्यक्त कात्ति हूं कि उन्होंने लागादार दो बार एक स्तीर सवरकार को चूना हे मेरी सरकार ने देशित को स्वधेव स्वर्व परिड़ाखा, निती रोन निती में स्वम्पूल परिवर्टन की इच्छा सक्ती दिखाई। साजित कार स्ट्राइक से लेगार आतंबात पर कोठर प्रहार तोक, एलोसी से लेगार एलेसी तोक, हार दूस्षा होसके कड़े जबाब तोक, अर्टिकाल अर्टिकाल 370 को हटाने से लेकर तीन तला तो मेड़ी सरकार की पेंचान एक निन्नायक सरकार की रहने हैं। स्थीर और निन्नायक सरकार होने का लाब हमें 100 साल की सबसे बड़ी आपदा और उसके बाद वनी परिष्टितियों से निपर्ने में मिल रहा है। दुनिया में जहां भी राजनीतिक अस्तिर्ता है और देश आज भी सण संकोट से घेरे हैं। लेकिन मेरे सरकार ने राष्टर हित में जो भी निन्नल किये उससे सार भारत का बाकी दुनिया से बहुत बेहतर स्कितिति में। माननियों सदस्यगों मेरी सरकार का सपस्ट मोथ है कि भष्टाचार लक्तंत्र का और समाजिक न्याय का सबसे बड़ा दुस्मन है। इसलिए बिते बस्ट से भष्टाचार के विरूत निरंतर लड़ाई चल रही है। हमने सुनिस्चित किया है कि व्यवस्ता में इमांदार का सवनमान होगा। भष्टाचरियों के लिए समाज में किसी भी प्रकार की स्वहनुवति ना हो। इसके लिए समाजिक चतना भी डेश में बढ़ है। बिते बर्सों में व्रस्टाचार मुक्त इकोसिस्टम बनाने की दिशा में बेनामी सम्पती अधिनियम को नोटिफाई किया गया है। आर्थिक अभरात कर फरार हुए उपराधियों की सम्पती जब्द करने के लिए फजिटिव एकोनोमिक अफेंडर्स आक्ट परित किया गया है। सरकारी कामों में पख्यपात और व्रस्टाचार के चलन को भी खोतम करने के लिए प्रोभावी सिस्टम बनाया गया है। प्लेश जैसे वेवस्ता है जिसमें आप तो 3 लाग प्रोड लुपेश से अधिक का रांजक्शन हुआ है। राष्ट निर्माण में इमांदर जोगदान देने बालों को आज विशे स्वनमान दिया जा रहा है। इनकुम टक्स रिटान फाइल करने के कोई जोटिलताओं को खोतम कर देश बास्यों का जीवन आसान बनाया गया है। फेशलेश जांच को बढ़ावा देने की बज़े से बेवस्ता में पार्दोस्षिता आई है। और उसे जबाब देह भी बनाया गया है। पहले टाक्स रिटान के लिए लोंबा इंतिजार करना पड़ता था। आज आई टी आर भनने के कुछी दिनों के भीतर रिटान मिल जाता है। आज GST से पारिदोस्षिता के साथ साथ करदाताओं की गरिमा भी सुनी स्चित हो रही। जन्धन, आधार, मोबाइल से फोर्ज लाबारतियों को हटाने से लेकर One Nation, One Ration Card तो एक बहुत बड़ा स्थाई सुधार हमने किया। बीते बर्सों में, डिबीटी के रूप में, डिजिटाल इंडिया के रूप में एक स्ताई और पार्दोस्षि वेवस्ता देश ने तेयार की है। आज 300 से जादा जो जोनाओं का पेशा सीधे लाबातियों के बेंक खते तो पहुंच रहा है। अब दो पूरी पारिद सत्य से 27 लाग क्रोर रूपिय से जादा की रुकम क्रोरों लोगों तो पहुंचाए गई है। वार्ड बेंक की रिपर्ट काती है कि एशा जो जोनाओं और एशी वेवस्ताओं के कारण ही करोना काल में भारोत करोरों लोगों को गरीबी रेखा से नीचे जाने से बचा पाया है। जो भुष्टाचा रुकता है और टाक्स की पाई-पाई का सोदुबोचक हता है तो भार टाक्स प्यार को भी गर्भ हता है। मानोनियों सदस्योगन आज देश का इमांदर करदाता चाहता है कि सरोकारें सोटकर्ट की राजनीती से बचे एशा जो जनाओं बने जो समस्षाण के स्थाई समाधान को प्रस्षाहित करें। जिन से समान्यों जोन का सशक्तिकरण हो। इसलिए मेरी सरकार ने बत्मान चुनोतियों से निपतने के साथ ही देशबासियों के दिर्खो का सशक्तिकरण पर बोल दिया है। गरिबी होटा आपके बल नारा नहीं रहे गया है। आप मेरी सरकारदार गरिब की चिन्ताओं का स्थाई समाधार करते हुए उससे सोशक्त बनाने के काम क्या जा रहा है। जैसे गरिबी का एक बहुत बड़ा कारौन बीमारी होती है। इसके तहट पचास करोज से अधिक देशपासियों के लिए मुफत इलाज की सुबिधा दी गई। आईसमान भारत जजना ने देश के करोणों गरीब होगा और गरीब होने से बचाया है। उनेक गरीब उनके असी हजार करोज रूपया खर्च होने से बचाया है। आज देश परने करीब 9,000 जनावसोदी केंद्र में बहुत कम किमोद में दावाईल उकलब कराए जा रहे है। इससे बिते बर्सों में गरीबी के करीब 20,000 परोज रूपया बचे है। यानि सिर्क आईशमन भारत और जनावसोदी परिजोजना से ही देशवासियों को एक लार करोज रूपया की मदर भी। मैं समान्यों नागरिक के जिबन से जुड़े सोब से महत्त पुण सुंसाधन पानी का उदाहरण आप सभी के सामने रखना चाहूंगे। मेरी सरकान ने हार घर जल पहुंचाने के लिए जल जिबन मिशन सुरू किया। पहले उसके पहले तक साथ दोसकों में देश में करीब सोबा तीन करोर घर तोखी पानी का कनेक्शन पहुंचा था। लेकिन जल जिबन मिशन के तहट इन तीन बर्षों में से करीब ग्यारक करोर परिबार पाइब क्वाटर सप्लाई से जुच्चान। इसका सबसे ज़्यादा लाग गरीब परिबार को ही मिल रहा है। उसकी चिन्ता का स्थाई समाधान हो रहा है। बीते बर्षों में सरकान ने साठे तीन करोर से अधिक गरीब परिबारिवों को पक्का घर बना कर दिया है। जब घर मिलता है तो नाया आत्मविश्वास आता है। इससे उस परिवार का बर्तमान तो सुधारता ही है। उस घर में जो संतन बड़े होते हैं उसके आत्मविश्वास में भी बुरुध्धी होती है। सुरकाने टाइलेट, बिजली, पानी, गेस ऐसे हार मूल सुविधा की चिंता से गरीब को मुक्त करने का प्रयास किया है। इससे देश की जनता को भी ये विश्वास हुआ है कि सरकर जजना और सरकरी लाव बास्तों में जमिन पर पहुंचा है। और भारत देशे विशाल देश में भी सोत प्रतिशत पभरेज यानी सेचुरेशन संभव है। हमरी गरंथमी लिखा है अयोंग नीजोह परोब्यती गणोना लगुचेत सम्भ। यानी ए अपना है, ए प्रया है। एसी सोच सही नहीं होती। मेरी सरकार ने बीना किसी भेदवाब के हार बर्ब के लिए काम किया है। बीते कुछ बर्सों में मेरी सरकार के प्रयासों के नतिजा है कि उन्हें एक मूल सुभी धाएं। आज या तो स्वध प्रतिसयत अबादी तक पहुंच चुकी है या फिर उस लख्ष के बहुत निकट है। मेरी सरकार हार यज़ना में 100% साचुरेशन के साथ ही उन्तद्द्द्द्द्द के प्रति भी पूरी निस्टा से काम कर रही है। हमारी कसी से कि ज़नाओं का लाभ सही और सभी लाभार्तियों को मिले। कोई भी सरकार की जजना के लाव से बंचित ना हो था मानियने सदस्यवार हमने देखा है कि कुरोना काल के दोरान दुनिया भर में किस तरह गरीब के लिए गुजारा मुश्किल हो गिया था लेकिन भारत उन देशों में से एक है जिसने गरीब का जीवन बाचाने का सर्वच्च प्राथमिक्ता दी और पशिश की कि देश में कोई गरीब भूका नहीं सुए मुझे खुची है कि मेरी सरकार ने पीएम गरीब के लाण अन्य जोजना को नहीं परिश्टितियों के अनुसर आगे भी चलाने का निन्नोई लिया है ये एक संबेद अन्सिल और गरीब हीतेशी सरकार की पहचान है पीएम गरीब के लाण अन्य जोजना के तहट सरकार गरीबों को मुख़त अनाज के लिए लोगभग साढ़े तीन लाग प्रोह रूपया खर्च कर चुकी आज इस जोजना की प्रसंशा पूरी विश्चों में हो रही है इस प्रसंशा की इस प्रसंशा की ये बज़ ये भी है की टेकनोलोजी की मदद से बनी पारदस बेवस्ता में आज पूरा का पूरा हार लाभरती तोग पहुँच रहा है मनोनिय सदस्चगण आमारे देश में एसे उनेक बर्ग तो था एसे उनेक छेत्र है जिनकी उमीदों और आबसुकताँ पर समुचित ध्यान दे कर ही समगर विकास की परिकलपना की पूरा की जा सकती आप मेरी सरकार एसे हार बंचित बर्गों और बंचित छेत्रों को बरियता देते हुई काम कर रही है मेरे सरकार ने हार उस समाज की इच्छाओं को पूरा किया है जो सदियं से बंचित रहा था गरी दलीत पिछडे आदिवासी इनकी इच्छाओं को पूरा कर उन्हें सोपने देखने का साहोस दिया है कोई भी काम और कोई भी पुर्यास छोटा नहीं होता वलकि विकास में सभी की आपनी हुमिका है इसी भाब के साथ बंचित बर्गों और ओबिकशित छेत्रों के विकास पर बोल द्याग जा रहा है करेहडी ठेले फुटपात पर बड़ी संख्या में हमारे चोटे बेवसाई अपना व्यापर करवार और दुकांधरी करते हैं मेरी सरकाने विकास में इन सथियों की भुमिका को भी सरा है इसलिए पहली बार इनको फर्माल बेंकिन से जोड़ा और प्रियेम सोनीधी के मार्खम से सस्ते और बिना गरेंटी के रिवन की बेवस्ता की जोजोना के तहट स्ट्रीट भेंडोर्स को डिजिटाल लेंदेन के लिए प्रोस्चाहन राशी प्रदान की जा रही है अभी तक करीब 40 लाग साथियों को इसके तहट रून दिया जा चुका है मेरी सरकर की प्राप्थमित्ता में देश के 11 क्रोर छोटे किसान भी है ये छोटे किसान दोसों को से सरकर की प्राप्थमित्ता से बंचित रहे थे आप इने सशक्त और समरुत करने के लिए हार तरह की कसिस्की जा रही है पीएम किसाम सुन्ना निधी के तहट इन छोटी किसानों को सोबा 2 लाग प्रो रूपिया से अधिक की मदद्री गई खास बात एई है कि इन लाभार्तियों में लगभुक तीन करोन लाभार्ति मोहिला है इससे अभी तक लोगभुक 24,000 करो रूपिया मोहिला किसानों को मिल चुकी है इसी तरह छोटी किसानों के लिए फोस्वल भीमा, सोयल हेल्थ कार्ड, किसान क्रेडिट कार्ड, के सी सी की कोभरेज बढ़ाने के साथ ही हमारी सरकान ने पहली बार पोसुपालों को और मोच्वारों को भी किसान क्रेडिट कार्ड की सुभिधा से जोड़ा किसानों के सामोर्थ को बढ़ाने के लिए एप्पियो यानी फार्मार प्रोडूसर और्गानाईजेशन्स की स्तापना से लेकार फोसोलों के माने निया सदस्योगन मेरी सरकान ने अनुसुचित जाती जन जाती और अन्यों पिछडा बर्ग के आखंका को जगाया है यह ओही बर्ग है जो विकास के लाव से सबसे अधिक बन्चित था आप जो मूल सुबिधाएं इस बर्ग तक पहुँच रही है तो यह लोग नए सपने देखने में सख्यम हो पार है अनुसुचित जाती के समाजी आर्थिक सोशक्ति करोण के लिए डक्टर अम्बेतकार उस्सवधाम अम्रुद जल्धरा और जुबा उद्ध्योमी योजोना जेसे कार्योक्रम चलाए जा रहे है आदिवासी गोरव के लिए तो मेरी सरकान ने अभूत पुर्वव फेशाला किये है पहले बार देश ने भगवान बिर्शामुडा के जन्म दिवस को जन जाते गोरव दिवस के रुप के मनाना शुरूद हाली में मानगोरधाम में सरकान ने आदिवासी क्रांती बीरों को पहली बार राष्ट्योस्तोर पर स्रधान जले दी आज 36,000 से ओधिक आदिवासी बहुल्यो बाले गाउं को प्रधान मंत्री आदी आदर सोग्याम योजोना के तहत बिख्षित किया जा रहा है आज देश में 46,000 से ओधिक एकलव्यो मोडेल स्कूल आदिवासी छेत्रों में खुल चुकी है देश भर में 3,000 से ओधिक बंधन विकास केंद्रो आजिविका के लिए साधन बने है मेरी सरकान ने राष्ट्य पित्रावर्ग आयोग को संभी धनिक दर्जा देकार अबिसी के वेलफार के लिए हमारी प्रतिवधता को स्पस्ट किया है बंजारा गुमन्तु और धोगुमन्तु समुदाय के लिए भी पहली बार वेलफार एंड डेवलोप्मेंट बोर्ड का गठन किया गया मानने शदश्य गां देश में एक सो से अधिक जीले इसे थे जो विकास के उनेख पेमानों से पीछे रह गे थे सरकार ने इन जीलों को अकांखी जीले आस्पिरसनाल डिस्टिश गोश्थिसकर इनके विकास पर ध्यान दिया आज ये जिले देश के दुसरे जिले से बराबरी की और बढ़ रही है। इसके लिए देश में पाइसो ब्लोड को आस्पिरिशनल ब्लोग को रूप में बिक्सित करने का कारियों शुरूत हिया गया। ए अकांकी ब्लोक समाजिक न्याय की एक संस्थागोत बेवस्ता के तर पर विक्सित केल जा रहे हैं। बहुत बड़ी चुनती थी। मेरी सरकार ने 27 संती के लिए भी उनेक सफल कदम उठाए हैं और भोगली चुनतियों को भी चुनती दी है। पहुंचाने के लिए मेरी सरकार ने भाइब्रांट विलेजस प्रोग्राम पर काम सुरू किया। राष्ट्यों सुरुख्या की दृष्टी से भी सिमावर्ति छेत्रों में अभुत पुर्व इंस्प्राक्ट्रक्चर बीते सालों में तियार किया गया है। इससे भी इन छेत्रों में विकास की गति मिल रही है। पिछले कुछ दोष्टों से राष्ट्यों सुरुख्या के लिए बहुत बड़ा ख्यत्रा बन चुकी बामपत्ती हिस्सा भी आप कुछ जीलतों की सिमीत रहे गये है। मान्यन्य सदस्यक्ण मेरी सरकार की एक बहुत बड़ी उपलब्धी मोहिलास सक्ति करण की रही है। इस संधर में मुझे नारी सक्ति नामक एक प्रेड़ो कविता का स्मरण होता है। जीसे भारतिय साहित्यों की अमर्श भीभूती स्वाधिन्ता सेनानी तो था ओडिया भासा की सुप्रसित नारी कभी उतकल भारति कुंतलकुमरी साबतने लिखा था। आज से लोगभक सो बर्स पहले उन्होंने ए उद्खश किया था। बसुन्धरा तोले भारत और अमणी नुहे हिने नुहे दिनों अमर किर्योती कटी जुगे कभे जगतों नुहे बोली नुहे और ठाथ भारत के नारी प्रुथिवी पर किसी की तुलोना में ना तो हीन है ना दीन है। सुमपुर्ण जगत में उसकी अमर किर्थी युगो युगो तो कभी लुप्त नहीं होगी यानी सद्यव बनी रहे है। मुझे ये देकर गौर्ब हता है कि आज की हमारी बेहने और बेटियां उतकल भारती के सुपनों के अनूरू बिश्यो स्तोर पर आपनी किर्थी पता का लाहरा रहे है। मुझे प्रसंता है कि मोहिलाओं की एकर के प्रयासों का संबल रहा है। मेरी सुरकादर जितने भी कल्लानकरी जजनाय सुरू की गई है। उनके चेंद्रों में मोहिलाओं का जिवन आसान बनाना, मोहिलाओं को रोजगार, सो रोजगार के नई अपसर देना और मोहिला ससकति करण रहा है। मोहिला उत्थान में जहां पुराना धरानाओं और पुरानी मन्योताओं को तोड़ना भी बढ़ा, उससे भी सुरकार पिछे नहीं है। बेटी बचा, बेटी पढ़ा, अभिजान की सफलता आज हम देख रहे हैं। सुरका के प्रयारशों से समाज में जो चितना आई उससे बेटीयों की संख्या में निरन तर बुद्धी हो रहे है। देश में पहली बार पुरुसों की तुलोना में मोहिलाओं की संख्या अधी कुई है। येवं मोहिलाओं का स्वास्त भी पहले के मुकाबिले और बेहतर हुआ है। प्रधान मंत्री सुरक खित मात्रु तो भियान हो या फिर प्रधान मंत्री मात्रु बंदना योजोना। इन में मा और बच्चे दोनों की जिवन को बचाने में हम सफल रहे है। आयुसमन भारत योजोना की भी लोगभग पच्चास प्रतिस्वतला भारती मोहिलाओं ही है। मानन यो सदस्य लगवान। मेरी सरकार बेटियों की पढ़ाई से लेकर उनके केरियर तो हार बाधा को दूर करने का प्रयास कर रही है। देश के सरकारी स्कूलों में बेटियों के लिए अलग तैलेट का निर्माढ़ हो या फिर सानिट रेट पेट से जुड़ी योजोना। इससे बेटियों के ड्रोप आउट रेट भी बहुत कम आई। सच्छ भारत अभियान से मोहिलाओं की गरिमा तो बढ़ी ही है। इससे एक सुरत्थिक माहल भी उन्हें मिला है। सुकन्या सुजना सम्रुधी जजना से देश बहुत की करोणों बेटिया के बेहतर अभविस्टों के लिए पहली बार सेविंग एकाउंट खुली है। नई परिखस नई राष्ट्य सिख्छानिती में भी बेटियां की सिख्छा के लिए अनेक महत्तोपुनों कदम पुठाई गई है। मेरी सरकार ने ये भी सुनिस्चित किया है कि किसी भी काम, किसी भी कार्यों खेत्रों में मोहिलाओं के लिए कोई बंदिश ना हो। इसलिए माइनिंग से लेका सेना में अग्रिम मोच्चेतों हार सेक्टर में मोहिलाओं की भर्ती को खोल गया गया। स्वाइनिक स्कूलों से लेकर मिलिटरी ट्रेनिंग स्कूलों तो में आप हमारी बेटियां पढ़ाई और ट्रेनिंग कर रही है ये मेरी सरकार ही है जिसने मात्रूत अवकास को 12 सब्ताहों से बढ़ागाई 26 सब्ताह किया है सबके दोरान देश के खदी और ग्रामिन उद्जग के अटार नवर एक लाग प्रोर रूपिया से अधिक काच हो चुटा मेरी सरकार के प्रयासों से खदी के विक्री में चार गुना बढ़ी है मानेन्य सदस्यगन मेरी सरकार ने इनवेशन और इंटर्पिरनरसिप पर निरंत और अभुद कुर्व बल दिया है इससे दुनिया की सबसे युबा आवादिवाले हमारी देश की ताकत का सदुपोजोग हो रहा है आज हमारी जुबा अपने इनवेशन की ताकत दुनिया को देखा रहे है 2015 भारत गलोबाल इनवेशन इंडेक्स में 81 स्थान पर था आब हम 40 स्थान पर पहुँच गई साथ पस पहले जहां भारत में कुछ सो रेजिस्टर्ट स्टार्ट आप ही थे ओही आज ए संख्या लोगभग 90 हजार पहुँच चुके हार रोज आबास योजोना के 11 हजार घार बने इसी अबधी में भारत में हार रोज असोतम धाई लाक लोग प्रोड बेंड कनेक्सन से जुडे हार रोज 55 हज़र से ज़्यादा ग्यास कोनेक्सन दिये गे मुद्रा जोजना के तहत हार रोज 700 क्रोर रुपय से ज़्यादा का लोण दिया गया बीते आठ नो बोर्षों में भारत में लोगमों घार महीने एक मेडिकाल कोलेज बना है इस दोरान देश में हार दिन में दो कोलेज की स्तापना हुई है हार सब्ता एक इनभर्सिटी बनी हैं सिर्फ दो साल के भितर भारत ने 220 क्रोर से ज़्यादा भेक्सिन की डोज भी दी है सोश्याल इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो साल 2004 से 2014 की बीच देश में जहां 145 मेडिकाल कोलेज खुले थे ओही मेरी सरकार ने 2014 में 2012 तक 2014 से 2022 तक 260 से अधिक मेडिकाल कोलेज खुले थे केंद्र सरकार दारा 7,000 से अधिक इलेक्ट्रीवन बसे पाबलिक ट्रांसपर्ट में जोड़े जा रही है बिते 8 बर्सों में देश में मेट्रो नेट्वर्क में तीन गुना से अधिक बढ़त्री हुई है आज 27 सहरों में मेट्रो ट्रेन पर काम चल रहा है इसी प्रकार देश भर में एक सो से जादा नहीं वाटर्वे भी बिक्सित किये जा रहे है नहीं वाटर्वे से देश में ट्रांस्पोर्ट सेक्टर का काया कॉल करने में मदद करेगी मानन या सदस्यवां आज की दुनिया में उनेक चुनोतियां से गुजर रहे है आज की दुनिया उनेक चुनोतियां से गुजर रहे है दोसों को पहले बनी अंतरास्ट्यों सोंस्थाओं की प्रासंगिक्ता और प्रभाप पर भी प्रस्ण उठ रहे है इन पुरिस्तितियों में भारत एसाग देश बनकर उभारा है जो आज की विभाजीत दुनिया को किसी ना किसी रूप से जोड़ रहा है आज भारत उन देशों में से एक है जो ग्लोबाल सप्लाइचेन पर विश्वास को फिर से सोशक्त कर रहा है इसलिए आज दुनिया भारत की तरफ उमीद की नजर से देखते हैं इस बस भारत जी ट्वेंटी जेसे प्रभावी समुह का ने तुरुत कर रहा है वान आर्ट, वान फेमिली, वान फ्यूचर के मंच के साथ, मंत्र के साथ भारत की पूरी कसिस है कि जी ट्वेंटी के सोदस्यो देशों के साथ मिलकार मोजूदा बोईशिक चुनोतियों का सामुहिक समाधान तला साजाए मेरी सरकार इसको शिर्फ एक डिपलमाटिक प्रोग्राम तोक सिमित नहीं रखना चाहते है बलकि पूरे देश के प्रयास से भारत के सामुर्थ और संस्कूति को सोकेस करने का अफसर है इसलिए पूरे देश के दर्जोनों सेहरों में सालवर जी ट्वेंट की बोईठे के आयोजित की जा रही है मानोनियों सदस्यगों ये भारत के बोईशिक क्रिष्टों का बहतरिन दोर है इसमें दुनिया के विफिन्नों देशों के साथ आपने सोहयोग और मीत्रोता को सोशक्त किया है एक तरफ हम इस बस एस सी ओ की अज्जोकता कर रहे हैं तो ही दूसरे त्रफ वार्ड का मेंबर होने के नाते इंडो पैसिफिक में सान्ती, स्थिर्ता और समुर्धी के लिए काम कर रहे हैं हमने अपने राष्ट्यों हीतों का स्वर्वपरी राखते हुए अपने भूमी का बिश्तर किया है अपकानिस्तन में भूमी भूकम हो या फिर स्री लोंका का संकट हम सब से पहले मानुविय सोहायोता ले कर पहुंचे भारत को ले कर आज जो सोद्भाव है उसका लाव हमें अपकानिस्तन और यूक्रेन में पैदा हुए संकट के दोरान भी मिला संकट में फशे अपने नागोरिकों को हाम देशों से शुरुख्खित ले कर आए इस दोरान भारत ने कोई अन्यों देशों के नागोरिकों को की मदद करके अपना मानुविय सोरुख को फिर दुनिया के सामने प्रस्तुत किया मानों यो सदस्यगों भारत ने आतमबात को बात को लेकर जो कड़ा रूक अपनाया है उसको भी आज दुनिया समझ रहा है इसलिए आतमबात के बिरूत भारत की आवाज को हार मंच पर गमभिर्ता से सुना जा रहा है पहले बर्स अक्टबर में भारत में पहली बार UNSC काउंटर केरोरिज्म कोमिटी की एक बिसेश बोल्टक आयोजित की गई इसमें भी भारत में आतमबात के बिरूत आपनी भूमिका को स्पोस्ट क्या साइबार सिकुरिटी से जुड़ी चिंताओं को भी मेरी सरकार गमभिता से पूरे विश्चो के सामने रख रही है मेरी सरकार काम साप मनना है कि 27 सान्ती तभी संभव है जो भाम राजनीतिक और रणनीकति के रूप से ससक्त होंगे इसलिए आपनी सञ्ण सक्तिक के आधुनिकी करोण पर हम निरंतर बोल दे रहे हैं मानोनिय सदस्योगन लगत अंत्र की जननी के रूप में भारत की अनन्त यात्रा अनन्त गोरोब से भरी हुई है हमने लगत अंत्रों को एक मानोविय संस्कार के रूप में विक्षित किया है आपनी हजारों बोर्षों के अतीत की तहत तरही आने वाले सदियों में भी भारत मानोविय सभ्यता को की अभिरल धारा की तरह अनवरत गोतिमान रहेगा भारत का लगत अंत्रों सम्रुद था सोशक था और आगे भी सोशक होता रहेगा भारत की जिवत्तना अमर्थी आगे भी अमर रहेगी भारत का ज्यान विज्यान और अध्यत्म सदियों से बिशो का मार दर्शन करता रहा है और आने वाले सदियों में भी बिशो की इसी तरह रहा देगा राश्ट्रपति का अभिवाशन एक घज्जे से ज़्यादा वक्त चल रहा है और बहुत सारी महत्वपूर बातें उनने कहीं हैं बहुत सारी उपलब्धियों का उन्होंने जिक्र किया है ABP गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी